नमस्कार दोस्तों मैं हूँ मनोज कुमार आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल नौकरी एकजाम वाला दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आज की हम वीडियो में लेकर आये हैं पेड़ागोगी सीरीज के अंतरगत भाग नमबर 9 जिसमें 10 महत्पूर्ण प्रसनो को हम आपके लिए लेकर आये हैं जो अतियंत महत्पूर्ण हैं वीडियो को लाइक जरूर कर ले साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर ले और घंटी के बटन को जरूर दवा दे अगर आप पहली बार हमारी वीडियो को या चैनल पर वीडियो को देख रहे हैं साथ ही चैनल को वीडियोज को अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें जिससे सभी हमारे परिवार के साथ चूर सकें बढ़ते हैं पहले प्रस्ण की तरफ प्रस्ण है किसके अनुसार बालक का विकास आनुवान सिक्ता और वातावन का गुड़न फल है किस ने कहा कि बालक का विकास और आनुवान सिक्ता तथा वातावन का गुड़न फल होता है उनके अनुसार आनुवान सिक्ता के वहवार के रचना तंत्र का निर्मान होता है उन्होंने कहा कि आनुवान सिक्ता से वहवार के रचना तंत्र का निर्मान होता है तथा वातावन उस रचना तंत्र के वहवार के एक निश्चित दिसा विक्षित करता है बीज से जैसे बीज से वरक्ष बनने की संभावना निहित है लेकिन वात्यवन के आधार पर उसके विकास का इस्तर निर्धारित होता है दोनों में से किसी एक के अभाम में वरक्ष का समुची धंग से विकास होना असंभव है या संभव नहीं है इसलिए वुडवर्थ का मत्था की बालक का विकास भी आनुवान सिक्ता और वात्यवन का गुड़न फल है अगला प्रेसन लेते हैं अगला प्रेसन है मनो विज्ञान ने मनो विज्ञान ने सरपृत्धम अपनी आत्मा का परिधा किया फिर अपने मन का और फिर अपनी चेतना का अभी वह एक प्रकार के वैवार को संजोय है यह कथन किस ने दिया था प्रसुन को समझ लें और ध्यान से समझें मनो विज्ञान ने सरपिर्थम अपनी आत्मा का परित्याक किया, फिर अपने मन का और फिर अपनी चेतना का, अभी वह एक पिरकार के वहवार को संजोए है, ये कथन किसके द्वारा कहा गया था, ओप्सन है, वुन्ट के द्वारा, ओप्सन 2, टिचनर, ओप्सन 3, वुडव के द्वारा कहा गया था, कि मनो विज्ञान ने सरपिर्थम अपनी आत्मा का परिताक किया, फिर अपने मन का और फिर अपनी चेतना का, अभी वह एक पिरकार के वहवार को संजोए हुए, ये कथन वुडवर्थ के द्वारा कहा गया था, साइकोलोजी या मनो विज्ञान यूनानी भासा का एक सब्द है, एक महत्पूं प्रसन निकल के आता है यहां से कि साइकोलोजी किस भासा का सब्द है, कहां से उत्पन हुआ, तो ये साइकोलोजी, मनो विज्ञान, यूनानी भासा का सब्द है, जो दो सब्दों से मिलकर बना हैं साइकी और लोगस, अते साइकोलोजिक सब्द का अर्थ है आत्मा का अध्यन, काल चक्र के अनुशेगार मनोवज्ञान का विशय बदल रहा है और अंत्ते मनोवज्ञान का विशय वैभार का अध्यन बनता जा रहा है, वुड़वर्थ के सब्दों में सरप्रिथा म अपनी आत्मा का त्याक किया फिर इसने मन का त्याक किया पुन है इसने अपनी चेतना का त्याक किया अव वह वैवार के विधी को स्विकार करता है चेतना वैवार मन आत्मा चेतना वैवार मन आत्मा इसका कथन का पूरा जो अर्थ निकल के आता है चेतना वैवार मन आत्मा तो इधान रखें, ये कथन जो था, वुडवर्थ ने कहा था, अगला प्रस्ण है, मनो लेंगिक विकास में सुपता वस्था का वर्ष अंत्राल सम्मंदित है, उप्शन एक चैवर्ष से योवन की अवस्था तक, उप्शन दो दो से पाँच वर्षों तक, उप्शन तीन अठारे से बीस वर्ष का, उप्शन नमबर चार बीस से बाईस वर्षों का, तो सही उत्तर है, उप्शन नमर एक चैवर्ष से लेकर योवन तक मनोलेंगिक विकास में सुपता वस्था का वर्ष अंत्राल कहलाता है, मनो लेंगिक यानि जो मानव का विकास है या मनो लेंगिक विकास है उसमें सुपता वस्था का जो अंतराल होता है वो छे वर्से योवन अवस्था तक का अंतराल होता है इस विकास के सिध्धान्त के अनुसार सुपता वस्था का जो वर्स अंत्राल होता है या समय पीरियड होता है वह छे वर्स से आरम होता है और किसोरा वस्था या योवन वस्था तक चलता रहता है इसमें दो प्रेसन आपको यहाँ पर मिल जाते हैं पहला मनोलेंगी के विकास का सिधान्त किस ने दिया तो उत्तर होगा सिगमंड फ्राइड ने और इसकी जो अवस्था होती है मनोलेंगी के विकास के उसकी जो अवस्था होती है छे वर्स से लेकर किसोरा वस्था या योवन वस्था तक होती है अगला प्रस्थन है विकास के मनो वैग्यानिक सिधान्त का प्रतिपादन किस ने किया था विकास के मनों सामाजिक सिध्धानत का विकास या प्रतिपादन किस ने किया था इसमें पैडागोगी में अधिकांस जो प्रस्ण है एक दूसरे से मिलते हुए लगते हैं लेकिन वास्ता में वो एक दूसरे से अलग होते हैं इसलिए प्रस्णों को बड़े ही धान से आप जाने समझें ताकि आपको कोई confusion ना हो यहाँ प्रस्ण है विकास के मनो सामाजिक से धानत का पृतिपादन किस ने किया था option 1, fried ने, option 2, iricson, option 3, kohler, option 4, Watson, सही उतर है option 2, विकास के मनो सामाजिक से धानत का पृतिपादन, iricson ने किया था विकास के मनो वग्यानिक या मनो सामाजिक, विकास के मनो सामाजिक, विकास का से धानत, पृतिपादन, iricson ने किया था इस सिध्धान्त के अनुसार यानि मनों सामाजिक सिध्धान्त के अनुसार माता, पिता और दोनों ही नेतिक नेमों को सीखते हैं बच्चे, माता और पिता दोनों से ही नेतिक नेमों को सीखते हैं ये मनों सामाजिक विकास का सिध्धान्त है कहना का मतलब है अगर दूसरे सब्दों में बोलें कि बच्चे जो भी सीखते हैं वो सब ही चीजें अपने माता और पिता दौनों से ही सीखते हैं चाहे वो नैतिक नियम हो या कोई और दूसरी चीजें हो अगला प्रस्ण है किस के अनुसार इदम एहम और परा एहम व्यक्तित के तीन घटक है यानि किस व्यग्यानिक ने कहा कि इदम एहम और परा एहम व्यक्तित के तीन घटक है Option 1 यूंग ने, Option 2 वंडूरा ने, Option 3 एडलर ने, Option 4 फ्राइड ने सही उत्तर है, Option 4 फ्राइड नाम के वैग्यानिक ने कहा था कि इदम एहम और पराहम वैक्तित के तीन पुर्मुख घटक होते हैं सिग्मंट फ्राइड ने वैक्तित के विकास में चेतन की अपेक्षा अचेतन को सरवाधिक महत दिया अब प्रसन आता है कि सबसे ज़्यादा जो महत्व है चेतन की अपेक्षा अचेतन को किस ने दिया था तो उसका उत्तर भी सिग्मंट फ्राइड ही होगा क्योंकि इसका चेत्र अधिक विस्तरत है, फ्रायट ने व्यक्तित्व की सरचना में इदम, एहम और पराएहम या अत्यनतहम इन तीनों तत्वों को विशेश रूप से महत दिया था तत्व समंद इदम, एहम और पराएहम जन्मजात वनसानूगत चेत्र से होते हैं यानि जो हमारे अंदर एहम की भावना होती है, इदम, एहम और पराएहम की जो भावना होती है, वो जन्मजात होती है, वनसानूगत होती है यथार्थ जगत से होती है, यानि जो एक्चुल में ये हमारे दुनिया है, उससे समंदित होती है नेतिक मोले आत्मा की अंतन करण की पुकार अगला प्रस्ण है किस वहवारवादी की माननता है या मानना है कि अन्य वहवारों की भाती भासा भी किरिया प्रसूत अनुबंधन द्वारा सीखी जाती है किस वहवारवादी सिख्षा विद ने कहा था कि अन्य वहवारों की तरह ही भासा भी किरिया प्रसूत अनुबंधन द्वारा सीखी जाती है इसकिनर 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 इसक उनके अनुसार पिरसिद वहवारवादी अमेरीकी मनोवग्यानिक पी एफ इसकिनर ने अपनी पुस्तक दा बीहेवियर ओफ और्गेनिजमें सीखने के सिदान्त का पृतिपादन किया था। अब यहां पर एक और इंपोर्टन प्रसना आ जाता है कि बीएफ इसकिनर किस देश के मनोवग्यानिक थे। उत्तर होगा अमेरीका उन्होंने कौन सी पुस्तक लिखी थी। उत्तर होगा बीहेवियर ओफ और्गेनिजम उसने जो सिदान दिया उसको बीहेवियर ओफ और्ग वैवार से इस सिदान दिया था उसको किस पुस्तक में लिखा था बीहेवियर ओफ और्गेनिजम में। किसी भी तरह से प्रसन पूछा जा सकता है गुमा फिरा के तो उसमें कन्फीूज ना हो और आप समझें कि किस तरह का प्रसनिहां से निकल के आ सकता है। यह सिदान कि उस सिदान को सिदान किरिया प्रसूत अनुबंद सिदान कहा जाता है। इस सिदान के अनुसार एक ही किरिया को बार बार करने पर परिपकुता आ जाती है। यानि जब हम किसी किरिया को बार बार दोहराते हैं तो उससे क्या होता है वो हमें काम करना अच्छे से आ जाता है और उसको हम कभी भूलते नहीं हैं जैसे मालिया कोई बच्चा बार बार अपने टेबल को या पहाड़े को रिपीट करता है तो वह उसको अच्छे से लर्न कर लेता है अगर हम उसको रिपीट करके या कुछी भी बीच में से उसको पूछते हैं फटा पर उसका जवाब भी दे देता है इसी प्रकार भासा का विकास भी हो जाता है और आसानी से सीखा जा सकता है अगला प्रस्न है निम्न लिखित में से कौन केंद्रिय प्रिवर्ती की माप नहीं है option 1 बहुलांक, option 2 पिरसार, option 3 मध्यांक, option 4 मध्यमान से उत्तर है, जो पिरसार होता है, वो केंद्रिय प्रिवर्ती की माप नहीं होता है केंद्रिय प्रिवर्ती की माप कौन कौन से होती है बहुलांक होता है, मध्यांक होता है और मध्यमान जबकि पिरसार जो होता है केंद्रे प्रिवर्थी की मापों में नहीं आता है किसी स्रेणी में चर का मान जो उस स्रेणी का प्रिवर्थी निधित करता है केंद्रे प्रिवर्थी की माप कहलाती है केंद्रे प्रिवर्थी की माप निम्न है सबसे पहले आता है माध्ध है दूसरा होता है माध्धिका तीसरा होता है बहुलक जबकि पिरसार जो होता है वो केंद्रे प्रिवर्थी की मापों में सामिल नहीं है केंद्रे प्रिवर्थी की माप का जो पिर्मुगुन है वो क्या है चर का मान जो उस सेणी का परती निदित करता है जो चर है उसका कोई भी मान हो और उस सेणी का परती का परती करता है केंद्रीय प्रवर्ति की मान कहलाती है अगला प्रस्ण है अधी गम में प्रियत्न वे भूल के सिध्धान्त का पृतिपादन किस ने किया था? या अधी गम के लर्निंग के जो सिध्धान्त दिये थे उन्हें प्रियत्न वे भूल का सिध्धान्त दिया था था थांडाइक ने अधी गम के प्रियत्न वे भूल के सिध्धान्त का पृतिपादन किया था जिसके अनुसार अधी गम के प्रियत्न वे भूल के सिध्धान्त क प्रतिपादन थांडा एक ने किया था इस सिधान्त के अनुसार प्रियास एवं त्रोटी के द्वारा सीखने वाला एक निशित उद्धीपक के लिए एक निशित अनुकुरिया करने में परिपिक हो जाता है इस सिधान्त के उद्धीपक अनुकुरिया सिधान्त चयन और समं या चयन और संबंद का सिधान्त भी कहते हैं इसको कई नामों से जान सकते हैं प्रियत्मे भूल का सिधान्त प्रियासेम तूटी का सिधान्त उद्धीपक अनुक्रिया सिधान्त या चयन एवं संबंद का सिधान्त भी इसको कहा जाता है और इसका प्रतिपादन ठांडाइक और थणड आइक ने जो अपने प्रियत्न और भूल या प्रियास्तुति के जो नियम थे प्रतिपाधन जो किये थे वह उस पर किया गया था, बिल्ली पर थनड आइक ने अपने सिदानत का प्रियोग सबसे पहले बिल्ली पर किया था अगला प्रस्ण है निम्न लिखित मापन के इस्तरों में सबसे अच्छा कौन है अप्शन एक अनुपात अप्शन दो नामिक अप्शन तीन किर्मिक अप्शन चार अंत्राल सही उतर है अप्शन नमबर एक अनुपात मापन के इस्त्रों में सबसे अच्छा होता है और सरल होता है मापन के इस्त्रों में मापन के लिए सबसे अच्छी विधी अनुपात विधी होती है जिसमें दो या दो से अधिक तत्यों को मापने के लिए अनुपात का सहारा लिया जाता है इस मापन में तुरुटी की संभावना नियून्तम होती है अगला प्रस्ण और इस भाग यानि भाग नंबर 9 का ये अन्तिम प्रस्ण है निमलखित में से कौन वक्तित का प्रक्षेपी परिक्षण नहीं है निमल लिखित में से कौन व्यक्तित का प्रक्षेपी परिक्षन नहीं है आप्शन एक TAT, TAT ऑप्शन दो रोर्शा स्याही दपबा परिक्षन आप्शन तीन सब्ध साहचरिय परिक्षन आप्शन नमर्चार सोला पी एफ परिक्षन सही उतर है 16 PF परिक्षन जो है वक्तित का प्रक्षेपी परिक्षन नहीं होता है जबकि TAT, रोर्षा स्याही धबबा परिक्षन, रोर्षा साहचरिय परिक्षन ये सबी वक्तित के प्रक्षेपी परिक्षन माने जाते हैं जबकि 16PF परिक्षन जो होता है वो वक्तित का प्रक्षेपी परिक्षन नहीं है प्रक्षेपी परिक्षन वे परिक्षन होते हैं जिसमें वक्ति के विचारों की अभी वक्ति सामिल होती है उसके अभी वक्ति से वक्तित का मापन किया जाता है जैसे रोर्सा स्याहि धबा परिक्षण, TAT, सब्द साहचरिय परिक्षण, जबकि 16 PF परिक्षण अब प्रक्षेपी परिक्षण है जिसमें वक्तित के या वक्ति के सामने प्रसनों को रखा जाता है और उसका जवाब प्रसन के विकल्ग से प्रात किया जाता है इन प्रस्णों की संख्या 164 होती है 16PF परिक्षण में प्रस्णों की संख्या कितने होती है 164 ये धान रखने वाली बात है 16PF परिक्षण में कुल प्रस्णों की संख्या 164 होती है और 16PF परिक्षण आप रक्षेपी परिक्षण है इसमें वक्तित्ट का परिक्षन जो होता है वो प्रस्नों के उत्तर दे कर किया जाता है दोस्तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आ रही होंगी और साथ ही दोस्तो वीडियो को लाइक जरूर करते रहें अपने दोस्तों में सेयर करते रहें जिससे सवी लोग हमारे चैनल पर आ सकें और हमारी सिक्षप्रद और पूर्ण वीडियो का लाग उठा सकें साथ ही अपने आने वाली परिक्षाओं में सफलता प्राप्त कर सकें अगर दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर किया है आपने तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को जरूर दबा दें मिलते हैं अगल वीडियो में रन्यवाद